जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय मेरे सब्सक्राइबर का एक प्रश्न है और इस प्रश्न में आप सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा सुनें। तो प्रश्न इस प्रकार है, काजल राय जी का ये प्रश्न है जो मैं ले रही हूँ। इन्होंने मुझसे पूछा है कि माँ, मेरे सिस्टर पर माता की सवारी आती है, पर कल वो तेरहवीं का खाना खा लिए हैं, तब से उसकी तबीयत खराब हो गई है और उसके शरीर पर अचानक से चीरा लग जाता है, क्या करें? देखिए मित्रों, मैंने जैसा कि पहले भी आपको बताया था अपनी वीडियोस में कि जो सवारी हमारे शरीर पर आती है ये कोई सामान्य बात नहीं होती और आपका जीवन भी एक सामान्य व्यक्ति जैसा नहीं रहता। तो आपको बिल्कुल सामान्य व्यक्ति की तरह आप बर्ताव नहीं कर सकते, आपका व्यवहार एक सामान्य व्यक्ति जैसा रहता ही नहीं है। और अगर आप ऐसे कार्य करते हैं तो आपको इसका कहीं ना कहीं जो हानि होती है वो उठानी पड़ती है आपको। तो ये जो हानि है इस बच्ची के साथ हुई है, क्योंकि जब सवारी हमारे शरीर पर आती है तो हमें बहुत सारे नियमों का पालन करना पड़ता है और जो व्यक्ति इन नियमों को नहीं जानते तो वो अज्ञानवश अपने आप को नुकसान कर बैठते हैं। किसी भी प्रकार से उन्हें हानि होती है, या तो शारीरिक रूप से या मानसिक रूप से। तो ऐसा ही इस बच्ची के साथ हुआ है। तो जिन व्यक्तियों के शरीर पर सवारियाँ आती हैं उनको कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है, जो मैं आपको अब बताती हूँ। जिनके शरीर पर सवारियाँ आती हैं, एक तो सबसे पहले उनके अंदर चरित्रहीनता नहीं होनी चाहिए कि अपने पति या पत्नी के अलावा वो किसी और की तरफ आकर्षित ना हो, सबसे महत्वपूर्ण चीज़। दूसरी चीज़, सूतक, पातक और तेरहवीं का भोजन, जो तेरहवीं का मृत्यु भोज होता है उस भोजन को बिल्कुल नहीं करना चाहिए जिसके शरीर पर सवारी आती है। साथ ही शराब, अंडा, मांस, इन सब के सेवन को बिल्कुल नहीं करना चाहिए, इनके सेवन से बचना चाहिए। वर्ष में कम से कम दो बार आपको किसी पवित्र नदी के जल में स्नान करना चाहिए, गंगा जी में, यमुना जी में, या जो भी आपके पास पवित्र नदी है उसमें आपको स्नान करना चाहिए। झूठ नहीं बोलना चाहिए, किसी भी प्रकार के मिथ्या भाषण से आपको बचना चाहिए। साथ ही सड़क पर हो रहे भंडारे, जैसा कि सड़क पर जगह-जगह भंडारे होते रहते हैं, उन भंडारों के भोजन को खाने से आपको बचना चाहिए। अगर आप खाएंगे तो आप अपनी परिस्थिति स्वयं देख लेंगे, क्योंकि उस वो जो भोजन होता है वो भोजन या तो किसी का उतारा होता है, किसी रोगी का उतारा होता है, किसी की मन्नत होती है, तो उसमें बहुत भार होता है और वो भार जो है सवारी वाला व्यक्ति झेल नहीं सकता, क्योंकि उसका शरीर इस प्रकार से हो जाता है कि उसके शरीर को अच्छी बुरी हर तरह की ऊर्जा का आभास रहता है। तो वही ऊर्जा उस भोजन में होती है, अगर वो खाता है तो कहीं ना कहीं वो बीमार हो जाता है।
साथ ही ऐसे व्यक्ति के घर का भोजन बिल्कुल ना करें जिनका आहार अशुद्ध हो, अर्थात जिनके घर में मांस, मछली, अंडा, शराब आदि का सेवन होता हो, उनके घर में बिल्कुल भी आपको भोजन नहीं करना चाहिए। शुद्ध और पवित्र रहना चाहिए, नित्य स्नान करना चाहिए। जितना शुद्ध पवित्र रह सकते हैं उतना पवित्र आपको रहना चाहिए। आलस्य का त्याग करना चाहिए। अपने ईष्ट की उपासना करनी चाहिए। साथ ही उस देवता की भी उपासना करनी चाहिए जिसकी सवारी आपके शरीर पर आती है, उसकी बहुत ज़्यादा पूजा अर्चना आपको करनी चाहिए, तभी आपकी सवारी सत्य के वचन सत्य होंगे और आपको उनसे लाभ भी प्राप्त होगा। साथ ही अपने माता पिता का अपमान ना करें, बिल्कुल भी उनका बहुत सम्मान करें। लालची ना बने, किसी भी प्रकार का लालच अपने मन में ना रखें। अगर किसी की सेवा करते हैं तो निस्वार्थ भाव से आप सेवा करें। अशुद्ध भाषा का प्रयोग ना करें, किसी भी प्रकार की ऐसी भाषा का प्रयोग ना करें जो आपके व्यक्तित्व के विरुद्ध हो। साथ ही संयम बनाकर रखें अपने जीवन में, एक संयम होना बहुत आवश्यक होता है। सभी के प्रति आपके हृदय में प्रेम होना चाहिए, ममता का भाव होना चाहिए। अगर माँ भगवती की सवारी है तो माँ तो स्वयं ममतामयी है, तो आपके अंदर भी वही भाव आना चाहिए। किसी से किसी भी प्रकार की ईर्ष्या या द्वेष आपको बिल्कुल नहीं रखना चाहिए। अर्थात जो मानव का व्यवहार होता है उस व्यवहार से अलग आपका व्यवहार होना चाहिए। अगर देवता की सवारी आपके शरीर पर आती है तो आपका व्यवहार भी एक देवता जैसा ही होना चाहिए। अगर आप मनुष्य रूपी बनकर देखेंगे तो आप किसी का जन कल्याण नहीं कर सकते बच्चे। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए आपको इन नियमों का पालन करना चाहिए, तभी जा कर के आपकी सवारी आने का भी आपको लाभ मिलेगा। अगर आप किसी की सेवा करेंगे आपके वचन भी सत्य होंगे, सिद्ध होंगे। तो आशा करती हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसी प्रकार की जानकारी को लेकर मैं फिर आपसे मिलूंगी। तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।